नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नई दिल्ली में गणतंत्र दिवस परेड के लिए गुमला के एनसीसी कैडेट लेंगे भाग। वर्ष 2022 के गणतंत्र दिवस पर नई दिल्ली में आयोजित होने वाले गणतंत्र दिवस परेड पर गुमला के 46 Jharkhand बटालियन एनसीसी कार्तिक उरांव महाविद्यालय के एनसीसी कैडेट सार्जेंट सुशील तिर्की और कमलेश साहू भाग लेंगे। बता दें, राष्ट्रीय कैडेट कोर के गणतंत्र दिवस परेड में चयनित होने के बाद कैडेट दिल्ली में गणतंत्र दिवस कैंप में बिहार Jharkhand निदेशालय एनसीसी का प्रतिनिधित्व करेंगे। दोनों कैडेट कार्तिक उरांव कॉलेज गुमला में स्नातक राजनीतिक शास्त्र और भूगोल विभाग के छात्र हैं। Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ के असर के कारण ठंड का असर रहेगा और कनकनी से परेशानी बने रहेगी। बता दें, आसमान में बादल छाए रहेंगे और मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र ने बताया कि अगले तीन से चार दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री गिरावट हो सकती है। साथ ही दो से तीन दिनों तक सुबह में कोहरा छाए रहने की संभावना है। मौसम विभाग ने Ranchi और इसके आसपास के क्षेत्र में मौसम के शुष्क बने रहने की संभावना जताई है। बता दें, सत्रह जनवरी सुबह में कोहरा व धुंध छाया रहेगा, बाद में आसमान साफ रहेगा। अधिकतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम 9 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। स्कूल खोले जाने पर गंभीरता से विचार हो पासवा। Jharkhand Pradesh private school and children welfare association ने राज्य सरकार के कोरोना की गाइडलाइन का समर्थन करते हुए स्कूलों में किशोरों के टीकाकरण में पूर्ण सहयोग की बात कही है। बता दें, पासवा के प्रदेश अध्यक्ष आलोक दुबे ने रविवार को मीडिया से बात करते हुए कहा कि पासवा टीकाकरण में प्रशासन को पूरा सहयोग करेगा। इसके लिए स्कूलों में भी कैंप लगाने में सहयोग किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने स्कूल को खोले जाने पर बल दिया। कहा कि कोरोना काल में जब दुनिया का हर काम हो रहा है तो स्कूल खोलने और ऑफलाइन क्लास शुरू करने की हर संभावना पर गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए। उन्होंने बताया कि स्कूलों में ऑफलाइन क्लास शुरू करने के मुद्दे को लेकर 18 जनवरी को राज्य के सभी जिला के उपायुक्तों के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपा जाएगा। मौके पर पासवा के प्रदेश उपाध्यक्ष लाल किशोर भी थे। Ranchi में नाबालिग को अगवा कर गैंगरेप। Jharkhand की राजधानी Ranchi में रविवार सुबह एक नाबालिग से बलात्कार का मामला सामने आया है। बताया गया कि कार सवार तीन अपराधियों ने मॉर्निंग वॉक पर निकली तीन लड़कियों में से एक को पकड़ लिया और कार में सामूहिक बलात्कार किया। बता दें, यह मामला चान्हो थाना क्षेत्र के महुआ टोली का है। पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है और अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। बता दें, खलारी डीएसपी ने दोपहर को बताया कि अपराधियों का पता लगाने के लिए वारदात के मौके पर मौजूद बाकी दोनों लड़कियों से पूछताछ की जा रही है।
बैंक अधिकारी बनकर लोगों से ठगी करने वाला तेरह साइबर अपराधी गिरफ्तार। साइबर क्रिमिनल का सेफ जोन देवघर जिले से कई ठगी के मामले सामने आते हैं। बता दें, इसी कड़ी में रविवार को जिले की साइबर पुलिस ने बैंक अधिकारी बनकर लोगों से ठगी करने के आरोप में तेरह साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। बता दें, इन साइबर पुलिस ने इन साइबर क्रिमिनल्स के पास से इक्कीस मोबाइल फोन और बत्तीस सिम कार्ड भी बरामद किए हैं। देवघर की साइबर पुलिस की टीम ने जिले के करौ, मरगोमुंडा और मोहनपुर थाना क्षेत्र के विभिन्न स्थानों पर छापेमारी कर कुल तेरह साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार किया है। खरमास खत्म, अब 20 जनवरी से बजेगी शहनाई। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश के साथ ही खरमास का समापन हो गया है। इसके साथ ही शुभ मुहूर्त व कार्यों की शुरुआत हो गई है। बता दें, आगामी 20 जनवरी से ही लगन का मुहूर्त मिलने से शहनाई गूंजने लगेगी। बता दें, इस साल विवाह के शुभ मुहूर्त भी भरमार है तथा पूरे साल में 33 दिन विवाह के शुभ मुहूर्त है। बता दें, मई में सबसे अधिक मुहूर्त है, वहीं मार्च माह में गुरु अस्त रहने की वजह से शादी का लग्न नहीं होगा। साल का पहला लग्न 20 जनवरी से शुरू हो रहा है। बिना वर्दी पहने अपराधी को पकड़ने गई रांची पुलिस पर ग्रामीणों का हमला। Jharkhand के रांची जिले के खलारी थाना क्षेत्र के राय मुस्लिम मोहल्ला में अमन शाह गिरोह के अपराधी को महमूद आलम उर्फ नेपाली को गिरफ्तार करने गई पुलिस टीम पर स्थानीय ग्रामीणों ने हमला कर दिया। बता दें, पुलिस टीम में शामिल अधिकारी वर्दी में नहीं थे। ग्रामीणों का आरोप है कि पुलिस जवान महिला के साथ छेड़छाड़ कर रहे थे। उग्र ग्रामीणों ने पुलिस टीम को घेर लिया। टीम में पाँच पुरुष और दो महिला जवानों से धक्का मुक्की भी करने लगे। बता दें, उनके हथियार भी छीन लिए। पुलिस टीम ग्रामीणों के आगे पूरी तरह बेबस नजर आ रही थी। पुलिस टीम के जवान बार बार बता रहे थे कि वह पुलिस जवान हैं, लेकिन ग्रामीण पुलिस मानने को तैयार नहीं थे। जेएसएससी में बारह सौ इकतालीस पदों पर नियुक्ति के लिए प्रक्रिया शुरू। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त परीक्षा 2021 में शामिल होने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म 14 फरवरी 2022 तक भरे जाएंगे। वहीं डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए 23 जनवरी 2022 से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। बता दें, दोनों प्रतियोगिता परीक्षाओं के माध्यम से कुल बारह सौ इकतालीस पदों पर नियुक्ति होगी। धनबाद के होटल में बारहवीं के बच्चों की विदाई के लिए फेयरवेल पार्टी। डीजे की धुन पर नाचते इन बच्चों की जो तस्वीर देख रहे हैं वह किसी शादी समारोह का नहीं, बल्कि धनबाद के एक होटल में बारहवीं के बच्चों के लिए आयोजित विदाई समारोह की तस्वीर है। बता दें, ऐसे समय में जब कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए सरकार ने पूरे Jharkhand में इकतीस तारीख तक पाबंदियां बढ़ा रखी है, वहीं स्कूलों में ऑफलाइन पढ़ाई भी बंद करने का आदेश है। होटल, मॉल, रेस्तरां, पब, पार्क और जिम जैसे तमाम जगहों पर मिनी लॉकडाउन की स्थिति है। तब भी बारहवीं के बच्चों के लिए होटल में विदाई समारोह का आयोजन चौंकाता है और चिंतित भी करता है।
Jharkhand में शनिवार को कोरोना के बत्तीस सौ अंठावन मरीज मिले, जबकि तैंतीस सौ इक्यावन मरीज स्वस्थ हुए, वहीं सात की मौत हुई है। शनिवार के आंकड़े के अनुसार Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हजार बानवे है। भारत में दो लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सोलह लाख तैंतीस हज़ार सात सौ छियालीस है। Jharkhand के ताज़ा कोरोना अपडेट जानने के लिए शाम पाँच बजे का वीडियो देखना ना भूले। दारोगा लालजी यादव सुसाइड मामले में केंद्रीय मंत्री ने की सीबीआई जांच की मांग। केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के नेतृत्व में भाजपा का एक प्रतिनिधिमंडल रविवार को राजभवन जाकर राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। बता दें, बीजेपी नेताओं ने राज्य में बढ़ रहे आपराधिक मामलों और पलामू में दरोगा लालजी यादव की मौत को संदेहास्पद बताते हुए सीबीआई जांच की मांग की है। भाजपा प्रतिनिधिमंडल के साथ दिवंगत दरोगा के भाई भी राजभवन पहुंचे थे। उन्होंने अपने भाई की मौत मामले में राज्य सरकार की सीआईडी जांच पर अविश्वास जताते हुए राज्यपाल से सीबीआई जांच कराने की गुहार लगाई। एक महीने बाद Jharkhand में कोरोना से स्वस्थ हुए लोगों की संख्या में इजाफा। Jharkhand में सेमी लॉकडाउन का असर दिखने लगा है। करीब एक महीने बाद राज्य में संक्रमितों से अधिक लोग स्वस्थ हुए हैं। बता दें, शनिवार 15 जनवरी को राज्य में बत्तीस सौ अंठावन नए कोरोना संक्रमित मिले हैं, जबकि तैंतीस सौ इक्यावन लोगों ने कोरोना को मात दी है, जो राहत भरी खबर है। हालांकि शनिवार को राज्य में सात लोगों की मौत भी हुई है। बता दें, कोरोना संक्रमण से वर्तमान में राज्य में तैंतीस हजार नवासी एक्टिव केस है। देवघर बड़बाद पैक्स अध्यक्ष पर धान खरीद में गड़बड़ी का आरोप। देवघर जिला अंतर्गत सारठ प्रखंड के बड़बाद पैक्स अध्यक्ष विशेश्वर महतो पर अपने और अपने रिश्तेदारों के नाम से पैक्स में धान बिक्री करने में गड़बड़ी का आरोप लगा है। बता दें, सारठ प्रखंड के बीसीओ ने इसकी जांच report assistant registrar Vijay Kumar Nagar को भेजी है। बीसीओ की रिपोर्ट के अनुसार बड़बाद पैक्स अध्यक्ष विशेश्वर महतो ने एक ही परिवार के नाम से पांच आईडी अंतर्गत कुल नौ सौ छिहत्तर क्विंटल धान का उपज होना संशय पैदा करता है। रिपोर्ट के अनुसार विशेश्वर महतो अपनी पुत्री, पुत्र और पुत्रवधू के नाम से रजिस्टर्ड आईडी में जमीन का रकबा दो साल पहले जितना दिया था, दो साल बाद जमीन का रकबा उन्हीं लोगों के नाम से तीन गुना हो गया। हजारीबाग के आदिवासी व दलित परिवार बरसों से पी रहे नाला व चूहे का गंदा पानी। Jharkhand के हजारीबाग जिले के इचाक प्रखंड अंतर्गत डाडी घाघर पंचायत के पुरनपनिया एवं सिमरा तरी गांव के ग्रामीण आज़ादी के सात दशक बीत जाने के बाद भी पहाड़ी नाले और चूहा खोदकर गंदा पानी पीने को मजबूर हैं। बता दें, ग्रामीणों ने भाजपा नेता रमेश कुमार हेम्ब्रम के साथ पानी की समस्या से कई बार स्थानीय विधायक, सांसद एवं अधिकारियों को अवगत भी कराया है।
लेकिन समाधान नहीं हुआ। Indian social activist doctor Devendra Singh Dev ने इसे गंभीरता से लिया है। खूंटी से तीन नक्सली गिरफ्तार। खूंटी जिला पुलिस को नक्सली संगठन पीएलएफआई के उग्रवादियों के खिलाफ फिर एक सफलता मिली है। बता दें, रनिया थाना क्षेत्र के रंगरोडी गांव की ओर किसी घटना को अंजाम देने के लिए पहुंचे तीन पीएलएफआई नक्सलियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, इसमें एक नाबालिग है। इस बात की जानकारी एसपी आशुतोष शेखर ने दी। खूंटी एसपी ने कहा कि गिरफ्तार पीएलएफआई नक्सलियों में डाहू पुरना पानी निवासी विश्राम कोनगाड़ी उर्फ मोटा उर्फ शुक्रा शामिल है। टाटा स्टील में लागू हुआ पॉड सिस्टम। बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए टाटा स्टील के पूरे प्लांट में पॉड सिस्टम लागू कर दिया गया है। इस सिस्टम के तहत विभाग के कर्मचारी की संख्या को चार ग्रुप में बांट दिया गया है। फिर प्रत्येक समूह को शिफ्ट के आधार पर चार पॉड में बांट दिया गया। इन चार पॉड को सेक्शन स्तर पर टाटा स्टील में कर्मचारियों की संख्या के आधार पर प्रति शिफ्ट चार से सात पॉड में बांट दिया गया। अगर इसमें से किसी पॉड के कर्मचारी कोरोना संक्रमित पाए जाते हैं तो उस पॉड के कर्मचारियों को हाई रिस्क कंटेनमेंट की श्रेणी में रखते हुए सात दिनों के लिए आइसोलेशन में भेज दिया जाता है। Jharkhand के मेले में मुर्गे की बाजीगिरी, हारने पर मिलती है मौत। मकर संक्रांति और टूसू उत्सव पर पूर्वी सिंहभूम के ग्रामीण इलाके में टूसू मेले का आयोजन किया जाता है। बता दें, इस दौरान सबसे बड़ा आकर्षक का केंद्र मुर्गा पाड़ा होता है। मुर्गा पाड़ा में मुर्गों की लड़ाई होती है। इस लड़ाई में हारने वाले मुर्गों को मिलती है मौत। बता दें, जीतने वालों को जिंदगी भी मिलती है। मुर्गा पाड़ा में लोग लाखों की बाजी अपने अपने मुर्गे पर लगाते हैं। दूर दूर से आए बाजीगर अपने मुर्गे के लिए साइज के अनुसार प्रतिद्वंदी चुनते हैं। इसके बाद तय होता है कि जीतने वाले मुर्गे को हारने वाले मुर्गे के साथ कितने रुपए मिलेंगे। इसके बाद दोनों मुर्गों को अखाड़ा में लड़ने के लिए उतारा जाता है। धनबाद से गिरिडीह के बीच चलेगी ट्रेन। धनबाद से गिरिडीह तक घने जंगलों से घिरी पहाड़ियों और नदियों के ऊपर से गुजरने वाली ट्रेन के सफर का ख्वाब देख रहे यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, रेलवे ने Dhanbad Giridih rail line project चालू करने की घोषणा कर दी है। धनबाद से गिरिडीह के बीच सत्तर पॉइंट सात जीरो किलोमीटर लंबी रेल लाइन बिछाई जानी है, जिसमें तकरीबन 50 किलोमीटर का हिस्सा धनबाद जिले की सीमा में आता है। वहीं शेष 20 किलोमीटर का हिस्सा गिरिडीह में है। बता दें कि धनबाद की ओर से ये लाइन बिछनी शुरू होगी। 20 किलोमीटर लंबी लाइन बिछाने का काम जल्द शुरू होने की उम्मीद है। धन्यवाद।